जय हिंद, राम राम सबको, क्या हाल है सबकी? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे, मौज में होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे। भाई आज की जो वीडियो है ना, ये मैं पर्सनली रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप लोग से, अगर कोई 18 प्लस है वो ही देखे ये वीडियो, और जो 18 से नीचे है मत देखना, इसके अंदर अब्यूजिव लैंग्वेज का यूज़ होने वाला है। और मैं पहले ही वार्निंग दे रहा हूँ कि भाई मेरा हो चुका है माथा ठनक गया है मेरा बिल्कुल, जिसको बोलते हैं ना, पानी जा चुका है मेरे सर के ऊपर से। और मैं आज फुल मूड में आया हूँ, मैं फुल एकदम दिमाग बना के आज मेरे को ख़त्म करने का है, इनका बहुत हो गया है, इनका चूतियापंती देखते हुए बहुत दिन हो गए कि भाई थम जाएंगे थम जाएंगे थम जाएंगे थम जाएंगे, नहीं क्रिकेट के नाम पे इन लोगों ने भांग भर बना रखा है और कुछ नहीं चल रहा है, बस क्रिकेट के नाम पे व्यूज़ छापना, बस यही है, जो मुंह में आया वो बक देना, गू कुत्ते का खा के बक देना बस भाई। तो पहले ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप लोगों से, अगर कोई एब्यूजिव लैंग्वेज जिसको नहीं पसंद है भाई प्लीज़ ये वीडियो मत देखना, और जो देख रहा है कृपया हेडफोन लगा लेना, पहले बोल रहा हूँ। तो भाई वीडियो स्टार्ट करते हैं। कल का मैच भारत जीता था, सबको पता है, बड़े कम्प्रिहेंसिव तरीके से आल बाल पेल पाल के श्रीलंका को फेंक दिया। ठीक है जी, इंडिया कर गया क्वालिफाई सेमीफाइनल के लिए, वो भी बढ़िया, गुड एंड वेल है। ठीक है, बात क्या आती है, बात क्या आती है, दो चूतिए बैठते हैं शो के ऊपर। ठीक है, बात आती है दो चूतिए बैठते हैं शो के ऊपर पाकिस्तान के अंदर, उनमें से एक चूतिया होता है वो होता है एंकर, और दूसरा चूतिया होता है वो होता है पाकिस्तान का फॉर्मर प्लेयर। मतलब भोसड़ी वालों, तुम फॉर्मर प्लेयर हो, तुम्हारे अंदर इतनी नॉलेज नाम की चीज़ नहीं है, तुम क्या झूल के आए हो क्या? तुम किसी का घंटा पकड़ के झूले हो क्या तुम, या जिसका पकड़ में आया उसका ले लिया तुम लोगों ने? ये है तुम्हारी है, इसको बोलते हैं तुम्हारी क्रिकेटिंग नॉलेज, इसको बोलते हैं तुम्हारे वहाँ पे प्लेयर। मैं बात कर रहा हूँ हसन रज़ा की, ये पाकिस्तान का फॉर्मर क्रिकेटर है और इस चूतिए ने ना सात टेस्ट मैच खेले हैं जिसके अंदर इसका स्कोर है 260 करीब का। ठीक है, और उसने खेले हैं चौदह ओडीआई, चौदह ओडीआई के अंदर इसका टोटल स्कोर कितना है 270। अबे भड़वे झाटू टट्टू, तेरे ना स्कोर 300 है ना तूने विकेटें इतनी लिए कि तू तीस मार खान तुर्रम खान बन के वहाँ चैनल पे बैठ के तू हवाबाजियाँ मार रहा है। मैं भोसड़ी के कुछ तो शर्म कर ले, ऊपर वाले से डर ले, मुंह से बकते हुए। ये बंदा बैठ के, और जो इनका एंकर है, एंकर का नाम क्या है, लियाकत करके कुछ उसका नाम है, उस चूतिए को भी इतनी अकल नहीं है कि क्वेश्चन क्या पूछना है।
उस चूतिए ने उसको ये बोला कि भाई इंडिया वालों की बॉल इतनी स्विंग कैसे हो रही है, ये हो क्या रहा है, इंडिया वाले कहीं बीसीसीआई इनको दूसरी बॉल तो नहीं पकड़ा रहा है।
भाई कि आज के मैच में सबसे पहले जो मुझे लग रहा है कि कोई गेंदें जो है वो डिफरेंट होती हैं, क्या आपको लगता है कि ऐसी पॉसिबिलिटी है? क्योंकि जिस तरह का सीम स्विंग इंडिया को मिल रहा है वो मतलब लग ही नहीं रहा, ऐसे लग रहा होता है कि एकदम से आप जो है ना वो बॉलिंग विकेट पे बॉल कर रहे हैं और अजीब व गरीब सा सीम स्विंग वहां पे मिल।
मतलब इनकी चूतिया हरकतों की तुम लिमिट चेक कर सकते हो। इनसे ये हजम नहीं हो रहा कि इंडिया टीम ने उनको दोबारा पचास पचपन पे ऑल आउट कर दिया है। अबे इतना हजम नहीं हो रहा, तुम क्या कर लोगे? तुम्हारे झांट के अंदर कितना भी वो नहीं है ना, गूदा नहीं है तुम्हारे कि तुम कुछ उखाड़ सकते हो। तुम वहां बैठ के ना बस बकवास कर सकते हो, बकवास बोलते हैं ना जिसको, गू कुत्ते का कर सकते हो तुम। ये बंदा टीवी पे बैठ के एंकरिंग कर रहा है और इसके क्वेश्चन, स्टूपिड क्वेश्चंस देखो क्या है। ये उस हसन रजा चूतिए से पूछ रहा है कि भाई इंडिया वालों ने, बीसीसीआई ने दूसरी बॉल यूज की है जो एक्स्ट्रा स्विंग हो रही है, एक्स्ट्रा सीम हो रही है, उनको समझ में नहीं आ रही। अबे चूतिया, तेरे को शो में किसने बैठाया है? कौन सा चूतिया चैनल है ये? कौन सा चूतिया शो बना के दिया है तुमको ये? मतलब तुम्हारे क्वेश्चन की, मतलब तुम्हारा क्वेश्चन क्या है, तुम्हें खुद समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हो? अगर इन चूतियों में थोड़ी सी भी अकल हो ना तो इनको समझ में आए कि जो मैच स्टार्ट होने से पहले एक बॉक्स आता है, उसी के अंदर से एक प्ले एक टीम का कैप बॉल चूज करनी होती है, एक टीम वो बॉल चूज करेगी, एक टीम वो बॉल चूज करेगी, वो टीम के ऊपर रहता है कौन सी बॉल उनको चूज कर रही है, और वो एक ही बैग होता है भोसड़ी के चूतिए। और ये हसन रजा बैठ के वहाँ बोलता है जी हाँ ये तो मेरे को भी लगा है कि ये बॉल कुछ इन लोगों ने कुछ किया है इस बॉल के साथ, इसके अंदर एक्स्ट्रा लेयर चढ़ी है जिसकी वजह से बॉल स्विंग हो रही है, सीम हो रही है, पल्ले ही नहीं पड़ रही।
बिल्कुल ऐसे ही हसनैन, हमें समझ नहीं आता कि हमेशा बैटिंग जब हो रही होती है तो फिर जो प्लेयर्स खेल रहे हैं वो अच्छा खेल रहे होते हैं, मगर जहाँ इंडिया की बॉलिंग शुरू होती है और वहाँ पर हमने देखा है कि कुछ डीआरएस डिसीजन जो हैं वो भी इंडिया के फेवर में बहुत ज़्यादा गए हैं। थ्रू आउट आठ से मेरे ख्याल में सात से आठ डीआरएस ऐसे हुए हैं कि बड़े क्लोज थे वो, और जो कि वो क्लोज टू the stumps भी रहे हैं, एलबीडब्ल्यू भी रहे हैं, वो इंडिया के फेवर्स में गए या दूसरी टीमों के फेवर्स में गए। मगर बॉल का एक रिएक्शन नज़र आया आज, हम जिस तरह देख रहे हैं कि शामी जैसे बॉलर्स और सिराज जैसे बॉलर, ऐसा लग रहा है एक टाइम पे हम खेलते थे, एलन डोनाल्ड को खेलते थे, मकान टीनी को खेलते थे, तो वो बॉलिंग करते थे साउथ अफ्रीका में हम जब जाते थे वहाँ पर, तो ज़ाहिर पता है एक तरफ शाइन होता था और एक तरफ विदाउट शाइन होता था, जहाँ पर रिवर्स होता था, सीम स्विंग होता था बॉल। मगर यहाँ पर मुझे लग रहा है कि शायद कोई बॉल भी चेंज हो जाता है, मुझे लग रहा है सेकंड इनिंग में जिस तरह से बॉलें जो है ये आईसीसी दे रहा है या फिर एम्पायर का थर्ड एम्पायर जो पैनल होते हैं या बीसीसीआई दे रहा है, बॉलों का भी एक चीज़ एक्सपेक्शन होना चाहिए बॉलों का।
या बीसीसीआई दे रहा है।
जिस तरह से पहला बॉल ही शामी ने आके स्टम्प में किया है और अभी तीन सौ जो है, साढ़े तीन सौ इतनी पिटाई खाने के बाद एक फील्डिंग टीम जो है वो बैटिंग साइड पे ऊपर गई है डगआउट में। अभी वो चेंजेस ही कर रहे थे एकदम से तो बैक टू बैक हाईलाइट्स चलना शुरू हो गई हैं। और सीधी सीधी बॉलें थी जिन पे क्रॉस खेलने जा रहे थे बैटर्स और आउट हो रहे थे। तो मैथ्यू एंजल जो है वो खड़े हुए थे स्क्रीन पर, उन्होंने एकदम से देखा है कि ये क्या हो रहा है बॉल में। जो शामी का पहला बॉल था एलबीडब्ल्यू लग रहा है बैटर्स क्रॉस खेलने के लिए गए। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि बॉलें भी चेक करानी चाहिए, जिस तरह से
और वाकई सर ये बड़ी सीरियस डिबेट है कि बॉल्स को चेक करवाना चाहिए क्योंकि उन्हीं पिचेस पे दुनिया के तमाम बॉलर्स ऑर्डिनरी लग रहे हैं लेकिन इंडियंस एक्स्ट्रा क्यों लग रहे हैं?
आउटस्टैंडिंग बॉलिंग हो रही है।
कोई
देखें, दोनों एंड से माना कि दोनों एंड से उस जमाने में तो हमारे दौर में तो एक ही बॉल चलता था और अगर बुरा ना हो या सेमी उसको शाइन करते थे या थोड़ा सा रफ करते थे तो स्विंग भी उड़ता था, रिवर्स भी और सीधा भी जाता था बॉल वो। मगर यहाँ पर माना कि दोनों एंड से नई बॉलें चल रही हैं, मगर फिर भी तीन स्लिपें ली हुई इंटरनेशनल करियर में आपने विकेट यहाँ पर मैच में, और फिर कीपर जो है के राहुल, यानी कि वो बॉल को कैप कहाँ पर करें, इट मीन्स कि बॉल में कोई हार्डनेस भी है और कुछ एक्स्ट्रा मुझे लग रहा है कि बॉलिश कोटेड बॉल है, कोटे, हाँ कोटेड जिस तरह बॉलें होती हैं वो टाइप की भी मुझे लग रही है, तो इंस्पेक्शन एक ज़रा होना चाहिए इस चीज़ पे ताकि पता लगे।
कोई एक्स्ट्रा लेयर भी है कोई कोडिंग होगी एक्स्ट्रा मेरा ख्याल है कि टेप बॉल में जिस तरह दूसरे कप्तान बॉल को चेक करते हैं ना अब पाकिस्तान का अगर इंडिया से मैच आ गया ना उनको बॉल चेक करना चाहिए कि हमने इस बॉल से खेला यही बॉल इंडियन बॉलर्स के पास भी है।
जी एग्जैक्टली बॉल चेक करना चाहिए, इस पे होनी चाहिए चीज़ें डिबेट, क्योंकि शामी ने अठारह रन देके पांच आउट किए, सिराज आए तो एक तीन उन्होंने तीन आउट कर दिए हैं, तो मेरा मतलब है समझ नहीं आ रहा कि टॉप इंटरनेशनल प्लेयर बैटर्स खेल रहे हैं और सारे क्रॉस होते आउट हुए। कल के मैच में फिर देख लें, अगर न्यूजीलैंड का मैच देखें बीच में, उसमें भी थोड़ा सा क्रॉस जाते हुए बॉल एकदम से जो आगे वाला बॉल गिरता है वो गायब हो जाता है, समझ लें गुम हो जाता है वो, तो उसमें मुझे बड़ा एक थोड़ा सा शक शुबा लग रहे हैं, मेरे ख्याल में चीज़ें नोटेड होनी चाहिए।
बे भोसड़ी के तेरे ढाई सौ तो रन भी नहीं है, तू बन के बैठा है तीस मार खान, भोसड़ी के इतना मारूंगा ना चुत जाएगा तेरा पूरा खानदान। भैंचो तुम्हारे अंदर अक्ल नाम की चीज नहीं है ना, तुम भैंचो फॉर्मर क्रिकेटर बन के बैठे, तुमको क्रिकेट का सी आता है, सी आता है क्रिकेट का। भैंचो तू खेला था, तुम्हारे में नहीं पता, तू कैप्टन था ना, एक, एक दो मैच की कैप्टनसी की थी ना तूने, तेरे को ये नहीं पता कि भाई बॉलर चेक, बॉलर बॉल को जो डब्बा आता है उसके अंदर से चूज करते हैं और वो एक ही डब्बा होता है दोनों टीम के लिए। भड़वे तेरे को इतना नहीं पता, तू भैंचोद वहाँ बैठ के ऐसी चूतियाजनक बातें कर रहा है, तेरे को समझ में आ रही है तू क्या बोल रहा है, तेरे दिमाग में तेरे अंदर जा रही है वो बात। भैंचोद खाना नहीं खाया है तो भीख जाके मांग लो ना जाके। इतनी गरीबी है ना इसके आदमी के दिमाग में, इनके चैनल में इतनी गरीबी भरी हुई है ना, भैंचोद आंखों से क्या मुंह से बकते हैं तो भी हगते हैं ये। मतलब मेरा इतना दिमाग खराब हो गया ना कल ये क्लिप देख के, भाई मेरा माथा ठनक गया। वहाँ आकाश चोपड़ा ट्वीट करके बोल रहे हैं इनको क्रिकेटिंग एक्सपर्ट किसने बना दिया है भाई, और ये कौन सा टीवी शो है और ये कौन सा चैनल पे ब्रॉडकास्ट करते हैं, कौन इस चूतिए को देखता कौन है इन दोनों को, लियाकत और ये रजा। बहन चोद क्या चूतिया बंदे हो गए तुम लोग।
मतलब तुम्हारे समझ में आ रही है क्या बोलो? भोसड़ी का बैठ के वहाँ बोल रहे हो जी हाँ मेरे को तो लग रहा है बीसीसीआई ने इसके अंदर से कुछ किया है और इनको कुछ अलग बोल दिए जिससे उनको ना समझ में आ रहा है क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। और वो बॉलर जो बॉल डाल रहा है वो एक्स्ट्रा स्विंग हो रही है, एक्स्ट्रा सीम। भोसड़ी के जाके एक बॉल बुमराह का एक ओवर खेल के दिखा, तेरे टकने सुझा देगा वो, तेरे माथे में इतना मारेगा ना तेरा सुझा देगा, तेरा डिक्की सूझ जाएगी पूरी, इधर लगेगी ना चेस्ट पे बॉल, तेरी सांसें फूल जाएंगी भोसड़ी के। भड़वे इतने चूतिए बैठे हैं ना पाकिस्तान के अंदर एक्सपर्ट, इतने चूतिए एक्सपर्ट बैठे हैं भैंचोद, जिसने दो टेस्ट मैच खेले ना उसको भी तुम ला के क्रिकेटिंग एक्सपर्ट बैठा देते हो। समझ में आती क्रिकेट का सी की नॉलेज नहीं है चूतियों को, और ये बात मार रहे हैं इंडिया के ऊपर। भोसड़ी के इतना मारूंगा ना, मेरे को दिख गया ना जिस दिन, दिख मत जाना, नहीं कुत्ते की तरह दौड़ा दौड़ा के मारूंगा। भड़वा एंकर सबसे बड़ा भड़वा, उसने ये क्वेश्चन पूछा और उसके बाद इस चूतिए ने इसका आंसर दिया कि हाँ भाई। अबे चूतिए तेरे को ये बोलना चाहिए था कि ऐसा नहीं होता है भाई, एक ही डिब्बा होता है और दोनों कैप्टन या दोनों बॉलर में से को वो उसी के अंदर से जो बॉल होती है वो चूज करनी होती है। अबे चूतिए इतना ज्ञान नहीं है तेरे अंदर। दसवीं क्लास के बच्चे को बोलूंगा ना भाई बॉल चूज कैसे होती है, उसको भी समझ में आ जाएगा। चमन चूतिए, मतलब इतनी हद होती है गिरने की ना, एक हद होती है कि भाई इस लेवल तक बंदा गिर जाता है, बट ये गिरने की उस लेवल को खोद के और अंदर जा चुके हैं। इतने बड़े चूतिए हैं ये लोग। और बहन जो टीवी पे टेलीकास्ट कर रहे हैं इस शो को, साले तुम्हारे टीवी सही फूटते हैं जब मैच हारते हो तो। तुम लोग डिजर्व ही नहीं करते भाई। तुम्हें ये नहीं दिख रहा तुम्हारी टीम कितनी हरकत है, तुम्हारी भैंचो टीम वेंटिलेटर पे है, तुम कैलकुलेटर पे जी रहे हो चूतियो, कैलकुलेटर पे जी रहे हो तुम, कैलकुलेटर पे ये टीम इससे हार जाए, ये टीम इससे जीत जाए, मेरा बाप का चांस, मेरा बाप ये सारे मैचेस जीत जाए तो हम जाके क्वालिफाई हो जाएंगे। भोसड़ी वालों, तुम्हारी माँ बाप पे, माँ बहन पे नहीं जाऊंगा, बस तुम्हें ही गाली दूंगा। उनकी गलती नहीं, उन्होंने तो पैदा कर दिया, गलत पैदा कर दिया। बहन चो सो जाते ना उस दिन तो तुम जैसे चूतिए लोग पैदा नहीं होते। दो जो वहाँ बैठ के तुम भाई यार मार रहे हो ना दोनों के दोनों। और तीसरा ये चूतिया फरीद, ये बहन कौन सा जर्नलिस्ट है, ये बैठ के कुछ भी बकचोदी मारता रहता है ट्विटर के अंदर, यूट्यूब के अंदर, फेसबुक के अंदर। इंडिया श्रीलंका से ये मैच हारने वाला है, मैं लिख के देता हूँ। अबे तेरी माँ मेरी आंटी लगती है, बट साले चूतिए तू जो बात बोलता है तू उस पर अमल तो रहे। तूने बोला था इंडिया अगर अगर इंग्लैंड इंडिया से हार जाएगी तो मैं ये करूँगा, अगर इंडिया इंग्लैंड से जीत जाएगी तो मैं कभी वीडियो नहीं बनाऊंगा कि पहले प्रेडिक्शन नहीं दूंगा। क्यों? दो बाप है तेरे, दो बाप है क्या तेरे? साले अपनी जुबान पे तो रहा कर भड़वे। और इससे वीडियो बनवा लो, जितनी हद चिल्लाने से वीडियो नहीं बनती है चूतिए, चिल्लाने से वीडियो बनती ना तो आज आज बहुत टॉप में चिल्लाने वाले हैं। अर्नब गोस्वामी आज कहीं का कहीं होता, वो आज भी मुझे ड्रग्स दो, मुझे ड्रग्स दो कर रहा है। ठीक है ना, चिल्लाने से वीडियो नहीं बनती, चूतिया जर्नलिस्ट बन के बैठा है तू। कुछ आता ना जाता बहन चो, जो मन में आया वो बकोगे, जो मन में आया वो बकोगे। चूतिया ये उसकी उठा के बोल रहा है कि बीसीसीआई ने ये क्या, बे फरीद चूतिया है क्या तू? तू चूतिया है क्या साले? तेरे को किसने क्रिकेटिंग एक्सपर्ट बना दिया है? मेरे समझ के बाहर आ रहा है साले। तुम्हारे पूरे क्रिकेटिंग पैनल में सारे चूतिया भरे हैं क्या? जितने एक्सपर्ट देखे मैंने सारे के सारे महाचूतिया भरे हैं। बे बहन चूतियों की भर्ती कर रखी है क्या सारे टीवी चैनलों में, यूट्यूब, फेसबुक में वगैरह में इन लोगों ने? भाई माना वहाँ पे कमी है, सामान की कमी है, आटा वगैरह की कमी है, इकोनॉमी डूब रही है, पर तुम तो बहनचोद पानी के अंदर अपने नाक डुबा के डूब जाओ। इसीलिए तुम्हारी इकोनॉमी की माँ बहन हुई हुई है, क्योंकि वहाँ पे तुम जैसे चूतिए बैठे हो। ठीक है ना, जिसको खुद का कुछ आता जाता नहीं है, दूसरों की बुराई करने में लग जाएंगे। चुगली आंटी वाले काम करते हो सालो तुम। चुगली वाली आंटी भी तुमसे दो लेवल है ना नीचे है, तुम उससे भी बहनचोद ऊपर नेक्स्ट लेवल बकचोद हो तुम। मतलब भड़वों में दिमाग नाम की चीज नहीं है कि क्या बोलना है, क्या क्वेश्चन पूछना है, क्या जवाब देना है, और क्वेश्चन पूछ लिया तो उसको क्या आंसर देना। बे चूतिया है क्या तू? तीनों के तीनों चूतिया एक्सपर्ट बैठे हैं, एक वो साला यूट्यूब पे हग रहे हैं, एक दो टीवी पे हग रहे हैं। और ये जो जो इनका राजा है, ये राजा जो भी चूतिया है, ये साले के ऊपर मैच फिक्सिंग का आरोप लगा था गा, गाला का जो टेस्ट मैच हुआ था उसके ऊपर। इसीलिए तू ड्रॉप खाया था ना टीम से, इसीलिए तूने संन्यास लिया था ना साले। पहले अपने गिरेबान में तो झाँक ले, तू कितना बड़ा धांधली, कितना बड़ा चूतिया आदमी है तू। गाला वाला टेस्ट में पिच पे छेड़खानी करने के लिए तेरे को क्वेश्चनिंग की गई थी ना, तू बुकी से मिला था ना चूतिए। साले अपने देश का तो ले तू पहले भड़वे, हमारे बारे में क्या बात करने है तू। एक ओवर बुमराह का खेल के दिखा दे, एक ओवर शमी का खेल के दिखा दे, एक ओवर सिराज का खेल के दिखा दे, तेरे बक्कल गरम ना कर देना ये लोग, तेरी टकने ना सुझा देना, मेरा नाम बदल दो, तेरा सर पे मार मार के तेरा खोपड़ा नहीं फोड़ देना, बाउंसर मार मार के तेरा नाम बदल देना। साले अपनी टीम की नहीं देखेंगे, तुम्हारी टीम वेंटिलेटर पे पड़ी है, कैलकुलेटर लेके बैठे हुए हैं। ये बोलेंगे बीसीसीआई ने ये किया है, बीसीसीआई ने वो किया है। बीसीसीआई तुम्हारी बाप है क्या? या तुम्हारा इंडिया का टीम के बगैर तुम्हारा धंधा नहीं चलता है? ये बताओ, चीज़ बताओ ना मेरे को। या तुम्हारे इंडिया के बिना नाम के तुम्हारा धंधा नहीं चलता है? धंधा तो तुम्हारा वैसे भी बंद पड़ा है, हमारे नाम पे इस तो व्यूज़ छापते हो तुम। ना तुम्हें देखता कौन है साले चूते, तेरे को तो जानता भी कोई नहीं था। मैं तेरे को कल के पहले तो तेरा नाम नहीं सुना था मैंने।
इससे चूतिया बैठे हुए ना, एंकर चूतिया, इनका पैनल चूतिया, सबसे बड़ा ये फरीद चूतिया, तीन चूतिए एक देश में बैठ के बकवास बातें करवा लो बस इनसे चूतियों से। साले अगली बार वीडियो डाल दी ऐसी और मेरे को दिख गई वो, तुम्हारे ना पिछवाड़े में ना बम्बू दे दूंगा और घुमा दूंगा पूरा का पूरा, ठीक है ना। अब मैं ना पूरा, मैं सोचा था गालियां नहीं दूंगा, पर है ना सालों तुम है ना वो बोलते हैं ना लातों के भूत बातों से नहीं मानते, तुम साले लातों के नहीं, तुम लातों और गालियों के भूत हो, तुम बातों से नहीं मानने वाले। तुमको मैंने पहले भी वार्निंग दी थी कि तुम सुधर जाओ, इंडिया के ऊपर मत मारो, कुछ भी फालतू की चीज़ें मत करो, कभी डीआरएस, कभी बॉल, कभी पिच, कभी कुछ। सालों इतने रंडी रोने हैं तुम्हारे, कितने रंडी रोने हैं तुम्हारे, हैं? तुम ये नहीं देख रहे कि इंडिया की टीम अपने नौ के नौ मैच डिफरेंट वेन्यू में खेल रही है, बाकी कोई टीम नहीं है जो अपना नौ के नौ मैच डिफरेंट वेन्यू में खेल रहे हो। ये नहीं देख रहे तुम, ये नहीं देख रहे हमारा हार्दिक पांड्या बाहर बैठा हुआ है, फिर भी हमारी स्ट्रेंथ इतनी है कि तुम्हारी ए टीम को जाके दोबारा लेटा के पेल दे फिर से। ये नहीं देख रहे तुम, ये नहीं देख रहे तुम 192 पे ऑल आउट कर दिया था तुम्हें, जहाँ 150 पे दो थे, 38 रन के अंदर ऑल आउट कर दिया था तुम्हें। ये नहीं देख रहे तुम, भड़वो सालो। अगली बार मेरी इंडिया टीम के बारे में कुछ भी बोला है ना, बीसीसीआई के बारे में, तुम्हारी गांड में तंबू दे दूंगा पूरा का पूरा। खैर भाई, ये तो चूतिए के बच्चे हैं ही तीनों के तीनों, इनकी फिर लूँगा अगर ये फिर से आए तो। और आज मैच हुआ है किसका, अफगानिस्तान नीदरलैंड, अफगानिस्तान जीत गई, पाँचवें नंबर पे आ गई है आठ पॉइंट के साथ, तो अफगानिस्तान को कॉन्ग्रेचुलेशन। और भाई कल इन कैलकुलेटर वाले भिखारियों का मैच है न्यूजीलैंड के सामने। बहुत दुआ करता हूँ भगवान से कि भाई कल है ना न्यूजीलैंड इनको इतनी गंदी पे लेना, इतनी गंदी पे लेना, फिर बताता हूँ मैं तुमको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, राम राम सबको, और अपना ख्याल रखें। मेरा मूड का फक कर दिया इन लोगों ने पूरा।